आज से हम आंतरिक रूपांतरण के चौथे सूत्र, निर्वाण के चौथे सोपान, विराट दृष्टि पर बात करेंगे। विराट दृष्टि, वास्ट विजन। इस सूत्र में धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। आंतरिक रूपांतरण की इस यात्रा में जब तुम चलते हो और तीसरे सूत्र, तीसरे सोपान या तीसरे द्वार तक पहुंच जाते हो, प्रगाढ़ संकल्प को अपने भीतर जन्म दे देने में तुम सक्षम हो जाते हो, उसके बाद अत्यंत आवश्यक हो जाता है कि शीघ्रता से तुम्हें इस विराट दृष्टि के द्वार में प्रवेश मिले। संकल्प तुम्हारे भीतर शक्ति को जन्म देता है। संकल्प तुम्हारे भीतर बिखरी हुई ऊर्जा को इकट्ठा कर देता है। तुम्हारे भीतर खंड खंड हो चुके व्यक्तित्व को एक अखंडता दे देता है। और ये सारी बातें तुम्हें बहुत सारी दिशाओं में ले जाने में सहयोगी होती हैं। तुम सक्षम हो चुके होते हो, लेकिन अब जाना तुम्हारे ऊपर निर्भर करेगा। तुम किस ओर जाओगे, कैसे जाओगे, यह एक खूबसूरत पड़ाव है। और यही वो पड़ाव है जहां से बहुत सारे लोग भटक जाते हैं। तुम्हारे मन की क्षमताएं और तुम्हारे मन की अद्भुत शक्तियां, असीम शक्तियां, अकल्पनीय शक्तियां तुम्हारे भीतर आकार ले रही हैं। तुम अगर अपने भीतर इस विराट दृष्टि को जन्म नहीं देते, तुम इस दृष्टि के फैलाव में, इसके विस्तार में प्रवेश नहीं कर जाते, तो बड़ी संभावना है कि तुम भटक जाओ, तुम नीचे गिर जाओ, तुम्हें लोभ पकड़ ले, तुम्हारा अहंकार सिर उठाए और तुम अपने भीतर जागृत हुई शक्तियों का उपयोग करने में संलग्न हो जाओ। यहीं से जितनी भी मानसिक शक्तियों का भटकाव है वो प्रारंभ हुआ। अध्यात्म में जिसे तुम विध्वंसकारी शक्तियां जानते हो, कुछ लोग अपनी इन आंतरिक शक्तियों का विध्वंसकारी उपयोग करने में संलग्न हो जाते हैं, दूसरों को प्रभावित करने में, दूसरों को संचालित करने में। ऐसी क्षमताएं तुम अपने भीतर उस समय पाते हो, अपने अंतर्मन की गहरी क्षमताओं को तुम संकल्प के द्वार तक जान चुके होते हो। और अगर वहां पर भटकाव घटता है, तुम दूसरों को प्रभावित करने, मैनिपुलेट करने की ओर बढ़ते हो, तो बहुत सारे ऐसी चीजें उत्पन्न होती हैं जो तुम्हें मार्ग से भटका देती हैं।
ब्लैक मैजिक का नाम तुम जानते हो, वो सब इसी पड़ाव पर उत्पन्न हो जाता है। तिब्बत में इसी प्रकार के भटकाव को बहुत देखा गया। वहां इस सूत्र पर बहुत काम किया गया। मानसिक शक्तियां अर्जित की गईं, विकसित की गईं, उन्हें हर तरीके से पोषित किया गया। लेकिन जब पूरी की पूरी प्रक्रिया बड़ी सरलता से तुम्हारी जानकारी में आ जाती है और अभी तुम्हारी चेतना का विकास नहीं हुआ होता है, तो तुम्हारी शक्ति उन्हीं रास्तों पर बहने लगती है जिन रास्तों पर तुम अभी तक जीते चले आए हो, और कोई उपाय भी नहीं। तुम अपने भीतर झांक कर देखो तो तुम पाओगे तुम्हारे भीतर कितनी विध्वंसक आवाजें गूंजती रहती हैं। कितनी बार तुम कितने स्वरों को गूंजता हुआ सुनते हो। आत्मघात भी संभव है। तुम आत्मघात की ओर भी बढ़ रहे होते हो और अपनी आंतरिक शक्ति का दुरुपयोग आत्मघात ही है। शरीर की मृत्यु हो जाना आत्मघात नहीं। तुम किसी भी उपाय से अपने शरीर को मृत्यु की ओर ले जा सकते हो, लेकिन वो वास्तविक आत्मघात नहीं है। वास्तविक आत्मघात इसी पड़ाव पर घटता है जब तुम अपनी आत्मा की ओर, अपनी चेतना की ओर, अपनी परम संभावना की ओर बढ़ सकते हो और बढ़ते बढ़ते उधर से चूक जाते हो। तुम्हारी दृष्टि को विराट होना होगा। जैसे ही तुम तीसरे द्वार में प्रवेश करोगे, शीघ्रता से तुम्हें चौथे द्वार में प्रवेश करना होगा। अपनी दृष्टि से सारी क्षुद्रता को बाहर निकालना होगा। तुम्हारी दृष्टि अगर विराट की ओर उठी होती है तो तुम क्षुद्र में भी उस विराट को, उस असीम को देख पाते हो। और अगर तुम्हारी दृष्टि इस क्षुद्र में अटक जाए, निम्नता में अटकी हो, नीचाइयों में अटकी हो, तो तुम उस विराट में भी, असीम में भी निम्नता देख लोगे। अगर तुम विराट की ओर उन्मुख हो तो तुम खाई में भी विराट को ढूंढ लोगे, और अगर तुम निम्नता की ओर उन्मुख हो तो तुम शिखर में भी खाई को ढूंढ लोगे। तुम्हें और सतर्क होते जाना है, और सजग होते जाना है। हिंदुओं ने बहुत सुंदर प्रतीक अध्यात्म जगत को दिए। उन्हीं सुंदर प्रतीकों में एक प्रतीक है कमल। इस कमल के प्रतीक को तुम जगह-जगह देखते हो। ये उस विराट दृष्टि का ही परिचायक है, उसका ही द्योतक है। ये उस दृष्टि की असीमता को प्रदर्शित करने का ढंग है। तुम दो ढंग से जीवन को देख सकते हो। जीवन में खिलावट भी है, और जब जीवन में खिलावट आती है तो वो बहुत कुछ उपयोग करती है। वो उन तत्वों का उपयोग करती है जो अभी अनखिले हैं, जिनके भीतर खिलावट सोई पड़ी है। वहां से सार को खींचकर खिलावट को जन्म देना होता है।
कमल का जो फूल है वो इस सारी प्रक्रिया को बड़े सुंदर ढंग से प्रदर्शित करता है। कीचड़ में खिलता है, कीचड़ के सार को, उसके सारभूत को खींचता है और ऐसी निष्कलुष निर्मल दिव्य खिलावट को उपलब्ध हो जाता है। ये तुम्हारे ऊपर निर्भर करता है कि तुम अपनी दृष्टि को इस कमल पर केंद्रित करो या तुम उसके नीचे फैले हुए कीचड़ पर केंद्रित करो। चुनाव तुम्हारे हाथ में है। जीवन प्रतिपल चुनाव है। आंतरिक रूपांतरण की यात्रा यूं ही तिनके की तरह हवा में उड़ते जाने की यात्रा नहीं है। ये प्रतिपल चुनाव है जो तुम्हारे जीवन को दिशा देगा, तुम्हारे जीवन को विकास देगा। तुम चाहो तो कीचड़ को देख सकते हो, उससे अपना तादात्म्य बना सकते हो। तुम चाहो तो अपनी दृष्टि कमल के ऊपर रख सकते हो, उससे अपना तादात्म्य बना सकते हो। जो व्यक्ति अपनी दृष्टि कमल पर ले जाएगा उसके जीवन में दिव्यता आएगी, खिलावट आएगी, सुवास आएगी और उसका जीवन एक दैवी आभा से भर जाएगा। जो व्यक्ति अपनी दृष्टि को कीचड़ पर केंद्रित करेगा उसके जीवन में दुर्गंध उठने लगेगी, अवसाद पकड़ने लगेगा, उसके जीवन में अंधकार प्रवेश करने लगेगा, एक बेचैनी से भर जाएगा उसका पूरा का पूरा चित्त। लेकिन जब पूरा दृश्य तुम्हारे सामने उपस्थित है तो चुनाव तुम्हारा है और इस चुनाव में निरंतर इस बात का ध्यान रखना है कि दृष्टि विराट तभी होती है जब तुम कमल को तो केंद्र में ले आते हो, लेकिन कीचड़ के प्रति भी कोई निंदा नहीं रखते, उसके प्रति कोई दुर्भाव नहीं रखते, क्योंकि ये एक जोड़ है, निम्नतम उच्चतम की ओर विकसित हो रहा है। तुम आधार को नहीं काट सकते। ऐसे ही तुम्हारे भीतर बहुत सारी भावनाएं, संभावनाएं, बहुत सारे विचार निरंतर उथल-पुथल करते रहते हैं जिनसे तुम घबराते हो। तुम्हें लगता है तुम्हारे भीतर ये सब नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर तुम उन्हें छोड़कर भाग जाओ तो तुम कमल की खिलावट को उपलब्ध नहीं होगे। जब तुम्हारे जीवन में उथल-पुथल हो, उसके साक्षी बनो। जब तुम तुम्हारे उन्हीं उथल-पुथल भरे, दुर्गंध भरे भावों और विचारों से ही सार को इकट्ठा करने की कला सीख लेते हो, तभी उस कमल की खिलावट को अनुभव कर पाते हो, उस ओर बढ़ पाते हो। संघर्ष नहीं, सहयोग की भाषा। जीवन में किसी भी बात से संघर्ष नहीं करना है। संघर्ष तुम्हारे भीतर द्वंद्व को निर्मित करेगा। द्वंद्व देर सबेर तुम्हें विध्वंस की ओर ले जाएगा, बिखराव की ओर ले जाएगा।
जीवन को तुम्हें समग्रता में देखना है, लेकिन वहां पर केवल अपनी दृष्टि का फोकस बदल देना है, उसका फोकल पॉइंट बदल देना है। जीवन में सारा का सारा परिवर्तन केवल तुम्हारे फोकस बदल जाने का है। तुम अपनी दृष्टि को किस ओर ले जाते हो, बस उससे ही सारा बदलाव आता है। प्रायः जीवन का जैसा ढंग रहा है, आदत जैसी पड़ गई है लोगों की, कि वो हर जगह क्षुद्रता को और निम्नता को ही ढूंढते रहते हैं। लेकिन ये कोई विशेषता तो नहीं हुई। अगर तुम निम्नता और क्षुद्रता को ढूंढ भी निकालते हो तो उससे तुम्हारे जीवन में कुछ रूपांतरण नहीं आता, जीवन में कुछ जुड़ता नहीं, तुम्हारा जीवन कुछ और सुंदर नहीं बनता। दृष्टि का विकास इस बात में है कि तुम कहीं भी असुंदरता में भी सुंदरता को ढूंढ निकालो। तुम कुरूपता को भी रूपांतरण की दृष्टि से देखोगे तो तुम्हें वहां भी सौंदर्य की लकीरें मिल जाएंगी, तुम्हें वहां भी ऐसे चिन्ह मिल जाएंगे जो सुंदर होंगे। और कुरूपता है भी क्या एक दृष्टिकोण के सिवा? अस्तित्व में कुछ भी असुंदर नहीं है। तुम्हारी दृष्टि उसे सुंदर बनाती है और कुरूप बनाती है। तुम किसी के प्रेम में पड़ जाते हो, तुम्हें वो संसार का सबसे सुंदर व्यक्ति दिखाई देता है। आवश्यक नहीं किसी दूसरे को भी वो संसार का सबसे सुंदर व्यक्ति दिखाई देता हो, सिर्फ तुम्हें वो ऐसा क्यों दिखाई देता है? यहां पर तुम्हारी दृष्टि सुंदर को ढूंढने में तत्पर हो गई है। इस दृष्टि को सीमित नहीं करना है, उसे फैलाना है, उसे चारों ओर ले जाना है। एक अच्छा चित्रकार हर जगह से सुंदर चित्र की संभावना खोज लेता है। तुम यहां बैठे हो, तुम्हें दिखाई नहीं देता कि यहां कौन सा टुकड़ा सुंदर चित्र बन सकता है, लेकिन एक चित्रकार उसे देख लेता है और अचानक उसे जो अभिव्यक्ति देता है, तुम चमत्कृत रह जाते हो। तुमने नाम सुना होगा एक बहुत प्रसिद्ध चित्रकार विंसेंट वॉन गाग का। उन्होंने एक पुराने टूटे फूटे से जूते का चित्र बनाया है, बहुत प्रसिद्ध कलाकृति है। और उस जीर्ण शीर्ण जूते को उन्होंने जीवन दिया, वो कलाकृति बन गया। तुमने भी देखा हो शायद, कई बार तुम्हारी निगाह गुजर जाती है, अपने जूतों को तुम देखते हो, लेकिन वहां एक कलाकृति की संभावना सोई पड़ी है, ये तुम नहीं देख पाते। ये दृष्टि की सूक्ष्मता है जो उसमें छुपी हुई विराटता को ढूंढ लेती है। एक और बहुत प्रसिद्ध कलाकृति है, मूर्ति है, माइकल एंजेलो ने उसे गढ़ा था। Jesus को सलीब से उतारा गया है, मरियम उन्हें अपनी गोद में लेकर बैठी हुई हैं। इतनी जीवंत, इतनी प्राणवान, इतनी भव्य, इतनी अद्भुत मूर्ति बहुत कम बनाई गई और इसे माइकल एंजेलो ने जिस पत्थर से गढ़ा, उस पत्थर पर अपना हाथ आजमाने के लिए कोई मूर्तिकार तैयार नहीं था। जिस दुकान के सामने से उसने उस पत्थर को उठाया, उस दुकान वाले ने उस पत्थर को बाहर फेंक रखा था। कोई उस पत्थर के अनगढ़ आड़े तिरछे टुकड़े को खरीदने के लिए तैयार नहीं था। माइकल एंजेलो एक दिन उधर से गुजरते थे। उन्होंने उस पत्थर के टुकड़े को देखा। उन्होंने दुकानदार से कहा, क्या तुम ये मुझे दोगे? उसने कहा, बेशक ले जाएं, इतना बेकार पत्थर किसी के काम का नहीं है। मैं नहीं समझता इसका कोई उपयोग हो सकता है, लेकिन अगर तुम इसका कोई उपयोग कर सकते हो तो इसे ले जा सकते हो। और उस पत्थर से उन्होंने वो अद्भुत अनुपम कलाकृति बनाई। और जब किसी ने माइकल एंजेलो से पूछा, तुम ऐसा कैसे कर सके, ये तो कल्पना में ही नहीं आया पहले। उन्होंने कहा, मैंने कुछ नहीं किया, मैं गुजरता था इस पत्थर के पास से और इस अनगढ़ पत्थर के भीतर छिपे Jesus ने मुझे पुकार लिया। मैंने जो अतिरिक्त था उसे हटा दिया और उसके भीतर जो छुपा हुआ था वो प्रकट हो गया। मैंने कुछ भी नहीं किया। ये इस पत्थर की संभावना थी जिसने मुझे आवाज दी और मेरे माध्यम से वो प्रकट हो गई। विराट दृष्टि ऐसी ही है, संभावना छुपी है, बस तुम्हें अतिरिक्त को हटा देना है जिसके कारण वो सौंदर्य छुपा हुआ है। वो अद्भुत चमत्कार जिस आवरण में छुपा है, जिन परतों में छुपा है, तुम्हें केवल उनको अलग कर देना है। इस अलग कर देने की कला को तुम्हें तुरंत प्रारंभ करना है, शीघ्रता से प्रारंभ करना है। कोई भी देरी यहां पर खतरनाक हो सकती है। अब तुम जिस पड़ाव पर आ गए हो, तुम क्षण भर की भी देरी नहीं कर सकते। जितनी भी देरी करोगे उतनी ही भटकन बढ़ेगी। अब तुम्हें आगे जाना है, पीछे लौटने का उपाय नहीं। और यहां से पीछे लौटने का अभिप्राय केवल गिर कर खाइयों में खो जाना है। जब पर्वत शिखर की ओर कोई पर्वतारोही बढ़ता है, उसके अनुभव को देखें। एक बिंदु आता है जब वो उस पड़ाव पर अपने आप को पाता है जहां से वो पीछे नहीं लौट सकता, केवल आगे जा सकता है। और तब उसे एक एक कदम बहुत संभाल के आगे रखना होता है, बड़ी सतर्कता से और बड़ी सजगता से उसे आगे जाना होता है।
जरा सी गफलत, जरा सी बेहोशी उसे हमेशा के लिए भटका सकती है, हमेशा के लिए उसे अंधकार में फेंक सकती है। और जैसे जैसे ऊंचाई की ओर उसके कदम बढ़ते हैं, वो धीरे धीरे अपने आप को हल्का करता है, निर्भर करता है। तुम अपने ऊपर तरह तरह का बोझ लेकर चल रहे थे, अब तुम्हें उन बोझों को उतार कर फेंक देना है। ऊंचाई की ओर जैसे जैसे यात्रा बढ़ती है, शिखर की ओर जैसे जैसे तुम बढ़ते हो, तुम्हें अपने को निर्भर करना होता है। वहां तुम बहुत सारा भार लेकर नहीं चल सकते। तुम्हें यह समझना होगा कि अति आवश्यक क्या है। केवल वो जो तुम्हें जीवन देने में सक्षम है, केवल जिसकी जीवनदायी उपयोगिता है, वही तुम्हारे लिए सार्थक है और कुछ भी नहीं। अभी तुम बहुत कुछ अपने कंधों पर उठाए चल रहे हो, बहुत सारा भार, बहुत सारी बेवजह की सोच, बहुत सारी बेवजह की चिंताएं, तमाम तरह की धारणाएं, तमाम तरह की व्याख्याएं, तमाम तरह के उत्तर। तुम बड़े बोझ से दबे हो और तुम ये सारा बोझ उठाकर चल रहे हो। एक सीखा हुआ उधार ज्ञान, तुम्हारी चिंताएं, दुश्चिंताएं, आशंकाएं सब तुम्हारे ऊपर बोझ की तरह लदी हुई हैं। इस सबको लेकर तुम आगे नहीं जा सकते। तुम्हें निर्भर होना है, तुम्हें स्वतंत्रता अनुभव करनी है, तुम्हें अपने प्राणों में एक स्वतंत्र अनुभूति को जन्म देना है और इसके लिए आवश्यक है कि निर्भर हो जाओ, अपनी पुरानी आदतों के ढांचे से बाहर आओ और अपनी दृष्टि को क्षुद्र से विराट की ओर उन्मुख हो जाने दो। और जब ये दृष्टि तुम्हारी विराट की ओर उन्मुख हो जाती है तो तुम्हारे लिए कुछ भी क्षुद्र नहीं रहता। तुम उस क्षुद्र में भी विराट को देख लेते हो। वही है हर तरफ, एक ही चेतना का फैलाव, एक ही चेतना से घट रहे हैं सारे रंग, सारे बदलाव। विराट ही समाया है क्षुद्र में। बस तुम्हारी दृष्टि विराट हुई कि जीवन विराट हो गया।